नमस्कार दोस्तों टेक्नोटेक में आप सबका बहुत बहुत सागत है आज मैं आप लोग के लिए ले आये हूँ एंटिक का सीप्यू कूलार जो कूलार एस्टू से सीरिस से आता है यह है एच सिस्टी प्रो ठीक है इसका कॉस्ट लगवक 4600 रुपिस का अंदर आएगा ठीक है चलिए इसको खोल लेते इसमें क्या है देखते है सबसे पहले देख लेए थे कुंसा कुंसा मदरवर्ट के लिए कंपाड़ेवल है एल्गे 775-1151-1155-1156-1366-2011 एमडी में एमडी 2 एम2 प्लास एम3 एम3 प्लास एफम1 एफम2 के लिए सपर्ट करता है ठीक है चलिए इसको देख लेते क्या है सबसे पहले आपको मिलेग का सीप्यू फैन कुलर फैन जो 120 मिलीमीटर की साथ आता है इस विद अर्जन एलेडी है इसमें ब्लू कलर के लेडी दिया हुआ है फॉर पीन कनेक्टर एस स्वे स्पीड कंट्रल एफ पीडवलम फैन है इसका अंदर आप देख सकते है ये लेडी का दिया हुआ है एक दो तीन चाट्टा ये लेडी दिया हुआ है ठीक है इसको सेट पर रखते है कुछ मैनुएल मिलता है युजर मैनुएल यह है फैन स्क्रूू सॉकेट मिलता है सेट करने के लिए इसमें बैक पैनल है बटम स्क्रू दिया हुआ है एमडी इंटेल अलग-अलग से आता है ठीक है इसमें आपको थर्मल पेस्ट भी दिया हुआ है अंदर देखिए यह थर्मल पेस्ट ओके अब स्कूलर को निकलते हैं कि रेडियेटर और 20 mm जो अलोनियम का पुड़ा बना हुआ है इसका दोनों तरफ ही स्कूरू दिया हुआ है को मांट करने के लिए एक तरफ फैन लगाने के लिए यह है हीट सिंग जो मोटर की साथ आता है यहां पर जो यह आप एंटेक का लोगो देख रहा है यह भी ग्लो करेगा ब्लू कलर का ठीक है इसका साथ कनेक्टर दिया हुआ है यह स्टापोर्ट में जाएगा यह पीसिंग अपकास मादरबोर्ड में जाएगा ओके यह पूरा कॉपर प्लेटिंग दिया हुआ है जो हीट के लिए हीट को डिस्वेपेर करने के लिए बहुत ज्यादा हेलपफुल होगा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक्यू भेरी मच यह वीडियो देखने के लिए अगर कोई भी सवाल लो तो कॉमेंट सेक्षिन में जरूर पूछिएगा अगर यह वीडियो पसंद है तो लाइक एंड सेहर जरूर कीजएगा अगर इसी तरह का वीडियो आपको बहुत सरा देखना है तो अप लोग चैनल को सस्काइब करना ना भूलेगा ठीक्यू भेरी मच